Mysterious Facts के एक नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों क्या आपने दुनिया की सबसे छोटी चिडिया को देखा है, जो कि बस एक अंगूठी जीतनी छोटी होती है, और ये उल्टा भी पीछे की तरफ भी उर सकती है। और क्या आपने दुनिया के सबसे छोटे घोडे को देखा है, जो कि एक बिल्ली के साइच का होता है, और क्या आपने दुनिया के सबसे छोटे बंदर को देखा है, जिसका साइच सिर्फ हमारे अंगूली जितना ही होता है। तो आज की ये वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग होने वाली है इसलिए इस वीडियो को एंट तक जरूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में आपको दुनिया के 10 ऐसे ही सबसे चोटे जानवरों को दिखाऊंगा जिन्हें देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे लेकिन वी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दिजिए तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये धमाकेदार नमबर टेन पर है मिनेचर होज दोस्तों इस घोरे की प्रजाती दुनिया की सबसे छोटी घोरे की प्रजाती है ये घोरे अधिकतर ब्रिटेन में पाय जाते हैं यह घोरे जन्म से ही इतने छोटे होते हैं बच्पन में ये एक कुट्टे से भी छोटे होते हैं लेकिन जब यह पूरी तरह से बरे हो जाते हैं तब कहीं जाकर इनकी हाइट कुत्ते के बराबर तक हो पाती है। दोस्तों इस घोड़े पर आप सवारी तो नहीं कर सकते हैं लेकिन बच्चे इस घोड़े के साथ खेलना बहुत पसंद करेंगे। आपको बता दू कि इस घोड़े का वेट लगभग 20-25 किलो तक ही होता है जिससे की ये काफी हलके होते हैं और ये काफी क्यूट भी देखते हैं। नमबर नाइन पर है पिग्मी मामो सैट यह दुनिया के सबसे चोटे बंदरों की परजाती है। इस परजाती के बंदर को फिंगर मंकी के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इनकी लेंथ बस एक फिंगर के साइच के बराबर तक ही होती है। ये मंकी ब्राजील, कमबोडिया, एक्वाडोर और पीरू के जंगलों में पाए जाते हैं। इनकी लेंथ लगभग 14-16 इंच तक ही होती है, और इनका वजन लगभग 100 ग्राम तक ही होता है। ये दिखने में काफी क्यूट और प्यारे लगते हैं। इसलिए लोग इसे पालना पसंद करते हैं, और कई सारे लोग तो इसे पालते भी हैं। नमबर 8 पर है ब्रोकेशिया मारको, दोस्तों अगर मैं आपसे कहून की इस दुनिया में एक चीटी से भी छोटा गीरगीट पाया जाता है तो क्या आप यकिन करेंगे। दरसल मैडगास्का के जंगलों में पाया जाने वाला ये गीरगीट साइज में एक चीटी से भी छोटा होता है। इसकी लेंथ लगभग एक इंच तक ही होती है और इसका वजन सिर्फ 0.2 ग्राम तक ही होता है। ये गिरगे छोटे-छोटे किड़े मकोडे को अपना भोजन बनाते हैं। ये दिखने में बहुत ही प्यारे लगते हैं। काफी क्यूट लगते हैं। और इनकी पूंच बहुत ही ज्यादा लंबी होती है। और चे काफी फुर्तिले भी होते हैं। और इनकी लाइफ स्पैन सिर्फ 2 साल तक ही होती है। नमबर 6 पर है स्पैकले प्रेदलोपर टॉरे टोईस। ये दुनिया भर में पाया जाने वाला सबसे छोटे कच्छुए की पर जाती है। ये साउथ अफरीका के समुदरी तरपर पाय जाते हैं। इनकी लंबाई 6 से 8 सेंटीमीटर तक होती है। और इनका वजन सिर्फ 80 से 90 ग्राम तक ही होता है। इनके सेल काफी मजबूत होती है जिससे की ये अपने सुरक्षा करते हैं। और ये देखने में भी काफी क्यूट और अच्छे दिखते हैं। नमबर फाइव पर है एटरोसकेंसरेव आप में से 90 परसेंट लोग इसके बारे में नहीं जानते होंगे। ये एक चूहे जैसा दिखने वाला जीव है जो की मलेशिया और नौर्ट अमेरिका के क्षेतरों में पाया जाता है। आपको बता दे की वजन के हिसाब से ये दु इस परजाती के चूहे दुनिया के सबसे छोटी चूहों की प्रजाती में से एक है। इस परजाती के चूहे पश्चिम मेडगास्कर के नैशनल पार्क में पाये जाते हैं। इनकी लंबाए 80-90 cm तक होती है। और इनका वजन लगभग 30-40 ग्राम तक होता है। यह काफी क् चूनकी ये बहुत हलके होते हैं इसलिए ये काफी फुर्तीला होते हैं और इनकी रफ्तार भी बहुत तेज होती है। और ये काफी प्यारे होते हैं इसलिए कुछ लोग इसे पालना भी पसंद करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस देखने में मजा आ रहा है तो इस परजाती के सापों की लंबाई लगभग 8-10 cm तक ही होती है, जो कि इसे दुनिया के सबसे छोटे सापों की परजाती बनाती है, यह साप देखने में बहुत ही खूबसूरत और प्यारे दिखते हैं, आपको बता दें कि यह देखने में बिलकुल किसी केचुए की तरह दि दोस्तों जितना अजीब यह नाम है उतना ही अजीब यह जानवर भी है, यह मेढग दुनिया के सबसे छोटे मेढग की प्रजाती का मेढग है, इसकी लंबाई सिर्फ 7 mm तक ही होती है, इसे सबसे पहले साल 2012 में खोजा गया था और उसके बाद साल 2013 में इस दुनिया का सब प्यारे और छोटे लगते हैं, इसका वजन सिर्फ 1-2 ग्राम तक ही होता है, दोस्तों अब चलते हैं नमबर वन की तरफ, तो दोस्तों नमबर वन पर है वी हमिंग बड़, दोस्तों यह दुनिया की सबसे छोटी चिडिया है, यह कोबा के घने जंगलों में पाई जाती है और इसकी लंबाई सिर्फ 3-4 सेंटीमीटर तक ही होती है, जो की एक मधुमक्खी के बराबर होती है, आपको बता दू कि यह ज्यादा तर फूलों का रस पीती है और छोटे छोटे अनाज खाती है, यह चिडिया देखने में बहुत ही क्यूट और प्यारी लगती है, इसके यह थे दुनिया के कुछ सबसे चोटे जानवर जिसे शायद आप आज से पहले नहीं जानते होंगे, तो दोस्तों इन में से आपको सबसे अच्छा जानवर कौन लगा, कमेंट करके जरूर बताएगा, और आपको यह वीडियो कैसी लगी, कमेंट में लिखना मत वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए ताकि उन्हें भी पता चले कि आप कितनी अमेजिंग वीडियो देखते हों, और ऐसे ही वीडियो आगे भी देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजि